This video is sponsored by Tips Tricks, a key to success. Check description for more information.
Hello welcome मैं हूं इमरान और आप देख रहे हैं Learning Juction. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक software के बारे में। हो सकता है आप news पढ़ते हो, आप बुक पढ़ते हो, आप ऑनलाइन aarticle पढ़ते हो, तो इन सब में क्या करना होता है कि आपको पढ़ते रहना होता है। ऐसा नहीं हो सकता है कि आप कुछ और भी काम करते रहें और न्यूज़पेपर भी ऐसे करके पढ़ते रहें। अगर आप कंप्यूटर स्क्रीन को ऐसे करके पढ़ रहे हैं तो फिर आप दूसरा काम नहीं कर सकते हैं। तो इसका सोल्यूशन हम लेकर आए हैं। एक software है जिसका नाम है नेचुरल reader. हम यहाँ पर एक software का रिव्यू करेंगे। नेचुरल reader एक ऐसा software है कि ये आपके लिए पढ़ेगा, आपको सिर्फ सुनना होगा। अगर आप कोई aarticle पढ़ना चाहते हैं तो सिंपली आप उसे कॉपी करेंगे और इस software में पेस्ट कर देंगे और प्ले बटन क्लिक कर देंगे। फिर वो पूरी aarticle को ये software रीड करेगा और आपको सिर्फ सुनना होगा। तो ये software एक बहुत ही यूजफुल है उन लोगों के लिए जो aarticle पढ़ते हैं, news पढ़ते हैं, बुक पढ़ते हैं। वो यहाँ से आप इजीली सुन सकते हैं। हो सकता है कि आपको दूसरा भी काम हो, आपको news भी पढ़ना हो, तो एक साथ दो काम तो हो नहीं सकता है, क्योंकि आपको ऐसे आंखों के सामने करके पढ़ना होता है स्क्रीन को। तो आप इस software के थ्रू सुन सकते हैं कोई भी aarticle, कोई भी बुक, कोई भी पेपर, news आप कॉपी करके text को पेस्ट करेंगे इस software में और ये software आपके लिए पढ़ेगा और आप सुनेंगे। तो चलिए देखते हैं कि इस software को कैसे यूज करेंगे, कहाँ से डाउनलोड करेंगे और इसका फीचर्स क्या है। यहाँ तक कि इस software में आप एम पी थ्री वेब फॉर्मेट में डाउनलोड भी कर सकते हैं। जी हाँ, अगर आप चाहें तो कोई भी aarticle, कोई भी news या कोई भी बुक को आप यहाँ पर पेस्ट करेंगे और जो भी software रीड करेगा उसे आप एम पी थ्री या वेब फॉर्मेट में आप उसे डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद आप उसे सुन सकते हैं MOBILE में या कंप्यूटर कहीं भी। आप इसे एम पी थ्री या फॉर्मेट में या वेब फॉर्मेट में कन्वर्ट भी कर सकते हैं। चलिए software के बारे में जानते हैं, देखते हैं कहाँ से डाउनलोड करते हैं और कैसे यूज करते हैं। तो आपको एप्लीकेशन को डाउनलोड कैसे करना होगा, सबसे पहले चलिए हम उसको देख लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने ब्राउज़र में जाना होगा और ब्राउज़र में आने के बाद आपको अपने एड्रेस बार में टाइप करना होगा triple W dot natural readers dot com और इंटर प्रेस करना होगा। उसके बाद आप नेचुरल reader के ऑफिशियल website पर आ जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर एक डाउनलोड का बटन दिख रहा है और यहाँ पर एक मैक एंड विंडोज़ के लिए डाउनलोड का बटन दिख रहा है। तो आप यहाँ पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये free वर्जन है, आप इसे free वर्जन डाउनलोड कर सकते हैं। तो इससे पहले चलिए हम प्राइसिंग के बारे में देख लेते हैं और फीचर्स के बारे में देख लेते हैं कि free में क्या मिलता है और पेड वर्जन में क्या मिलता है। और अगर आप चाहें तो यहाँ भी पेस्ट करके डायरेक्ट आप इसे रीड करवा सकते हैं। तो चलिए हम प्राइसिंग एंड ऑर्डर पर क्लिक करते हैं और देख लेते हैं कि प्राइसिंग में मतलब पेड वर्जन में आपको क्या मिलता है। प्राइसिंग एंड ऑर्डर पर क्लिक करने के बाद आप नीचे करेंगे तो देखिए Free वर्जन में आपको ये सब Free में मिलता है, Free में आप यूज कर सकते हैं। पर्सनल में आपको ये सब मिलता है और प्रोफेशनल में आपको ये सब मिलता है। तो मेरे पास जो लाइसेंस है वो प्रोफेशनल का है, मैं प्रोफेशनल खरीद के रखा हूँ और मैं इसे बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ क्योंकि मेरे aarticle और news पढ़ने के बहुत सारे बहुत काम आता है ये। मेरे पास उतना टाइम नहीं होता है कि मैं इसको बैठ के पढ़ूँ, तो मैं इसमें पेस्ट करने के बाद इसे रीड करवा लेता हूँ और मैं सुन लेता हूँ इसको, news को। तो चलिए हम इस यहाँ पर क्लिक करके डाउनलोड करके देखते हैं कैसे डाउनलोड होता है। आप डाउनलोड पर क्लिक करने के बाद आपको विंडोज़ में चाहिए तो विंडोज़ या मैक में चाहिए तो मैक। तो हमें विंडोज़ के लिए जानकारी हासिल करना है। चलिए हम विंडोज़ पर क्लिक करते हैं और मैं यहाँ पर स्टार्ट डाउनलोड पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकता हूँ, लेकिन मैं करूँगा नहीं क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है और इंस्टॉल किया हुआ भी है। आप देख सकते हैं कि ये नियर अबाउट थर्टी वन एम बी की फाइल है। चलिए मैं इसे कैंसिल कर देता हूँ और अपने डेस्कटॉप पे आने के बाद आप यहाँ पर देखिए तो netural reader 14 यहाँ पर ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा हुआ है। तो आप डाउनलोड करने के बाद नेक्स्ट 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 करके आप उसे इंस्टॉल कर लेंगे। तो अभी चलते हैं हम अपने एप्लीकेशन की तरफ और डबल क्लिक करके ओपन कर लेते हैं। तो चलिए ये वेलकम टू नेचुरल reader लिख के आ रहा है और प्लीज वेट बोल रहा है, थोड़े कुछ सेकेंडों में ये ओपन हो जाएगा। चलिए अभी देखिए ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। तो इसमें आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स लिख के आ रहा है और यहाँ पर वेब पेज आ रहा है। तो डॉक्यूमेंट्स में आपको करना क्या होगा कि डॉक्यूमेंट्स में आप कोई भी डॉक्यूमेंट्स ऐड कर सकते हैं और उसे रीड करवा सकते हैं। वेब पेज में आपको यहाँ पर वेबसाइट का लिंक टाइप करना होगा और यहाँ पर listen नाउ पर क्लिक करना होगा। तो चलिए हम देख लेते हैं, यहाँ पर हम एक याहू का news को देखते हैं। यहाँ पर एक हम टाइप किए और टाइप करने के बाद listen नाउ पर क्लिक करते हैं। थोड़ा सा आपको वेट करना होगा, इस पेज को अपने reader में ये ले रहा है। अभी देखिए ये अपने reader में ले चुका है और यहाँ पर हम प्ले बटन पर क्लिक करते हैं तो ये रीड कर रहा है।
Affluenza Texan set for first appearance in adult court the so-called
यहाँ से आप स्टॉप कर सकते हैं, यहाँ से नेक्स्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद से रीड कर रहा है।
Affluenza Texan.
अगर चाहें तो आप यहाँ पर स्पीकर पर क्लिक करके जेंट्स या लेडीज भी कर सकते हैं। डेविड या जीरा पर क्लिक करेंगे और रीड करवाते हैं। देखिए अभी ये लेडीज स्पीकर है।
Affluenza Texan set for first appearance in adult court the so-called
यहाँ से आप स्पीड भी कम कर सकते हैं, स्लो या फास्ट आप ऐसे चूज कर सकते हैं। चलिए बैक करते हैं और अब हम डॉक्यूमेंट्स पे आते हैं। डॉक्यूमेंट्स पे आने के बाद आप अगर यहाँ पर देखें तो नाउ रीडिंग पर मतलब क्लिक करते हैं जो, तो जो पिछली बार आप रीड कर रहे थे, मतलब रीड करवा के सुन रहे थे, वो यहाँ से आप दोबारा उसमें आ सकते हैं और ऐड न्यू पर क्लिक करेंगे तो आप न्यू इसमें ऐड कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर क्लिक करके देखते हैं कि क्या है।
जैसे यहाँ पर क्लिक किए तो आप डॉक्यूमेंट्स ऐड कर सकते हैं, जैसे वर्ड, pdf, text कोई ऐड कर सकते हैं, या ब्लैंक ले सकते हैं, या वेब पेज को यहाँ ऐड कर सकते हैं, या तो फिर कोई एग्जिस्टिंग फाइल को ऐड कर सकते हैं ओसीआर फॉर्मेट में, या फिर अगर कोई कैप्चर करके स्क्रीनशॉट को रीड करवाना है तो वो भी यहाँ से करवा सकते हैं। चलिए इसको हम बंद करते हैं और इस तरफ देखते हैं, यहाँ पर फुटेज बार है। अगर यहाँ पर हम क्लिक करते हैं तो इस तरह ये छोटा हो जाता है एप्लीकेशन, तो यहाँ पर क्लिक करके फिर बड़ा करना होगा। और अगर यहाँ पर करते हैं तो कुछ कन्वर्ट और उसके बाद से हेल्प, Feedback, आईओएस के लिए एप्लीकेशन है, एंड्रॉयड के लिए यहाँ पर कुछ सेटिंग्स है। सेटिंग पर अगर आते हैं हम तो यहाँ से जनरल है, वही स्पीकर और स्पीड है। यहाँ पर कन्वर्ट करने का कुछ ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ डिस्प्ले है, किस तरह ये सब आएंगे, फ़ॉन्ट किस तरह आएगा, साइज़ क्या आएगा, प्रीव्यू किस तरह होगा, ये दिखा रहा है आपको। यहाँ हॉट की सेट कर सकते हैं या इको सेट कर सकते हैं, यहाँ थीम चेंज कर सकते हैं हम। ये थीम चेंज कर दिया मैंने। उसके बाद आप ऊपर देखें तो यहाँ पर बंद करने का एक बटन है, यहाँ पर मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और सॉरी यहाँ पर मैक्सिमाइज एंड यहाँ पर मिनिमाइज। यहाँ पर एक Question मार्क बना हुआ है, इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर अबाउट पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास नेचुरल reader प्रोफेशनल है। मैं इसे प्रोफेशनली यूज करता हूँ, बहुत ही मेरे काम का है, इसलिए मैं इसे प्रोफेशनल में खरीद के रखा हुआ हूँ। चलिए हम ओके करते हैं और उसके बाद हम ऐड ऐड न्यू तो नहीं, यहाँ पर एक इसका नेचुरल reader का एक सैम्पल फॉर्मेट, एक सैम्पल बना हुआ है, तो इस पर हम क्लिक करते हैं, डबल क्लिक, और यहाँ पर आ गया। अब इसे हम रीड करवा के देखते हैं।
Welcome to Natural Reader Text to Speech software.
अभी देखिए ये लेडीज है जीरा। अब इस पर हम क्लिक करते हैं स्पीकर पर और जेंट्स डेविड पर क्लिक करके फिर देखते हैं।
Welcome to Natural Reader Text-to-Speech software.
देख सकते हैं ये कैसे काम कर रहा है। आप यहाँ से फॉरवर्ड कर सकते हैं, यहाँ से प्रीवियस कर सकते हैं, बैक बैक बैकवर्ड कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ स्टॉप कर सकते हैं और यहाँ से आप एम पी थ्री में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये कैसे करेंगे चलिए हम देख लेते हैं।
Natural Reader is a professional.
आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक करना पड़ेगा और क्लिक करने के बाद से वेब में या एम पी थ्री में या ओ जी सी, ओ जी में आपको सिलेक्ट करने के बाद कन्वर्ट पर क्लिक करना होगा। ये आपका ऑडियो फाइल में कन्वर्ट हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये स्पीकर यहाँ चेंज कर सकते हैं, लेडीज या जेंट्स। उसके बाद स्पीड आप चेंज कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पर अपने सेलफोन में यहाँ से सिंक कर सकते हैं, यहाँ से सेटिंग में आ सकते हैं, एडवांस सेटिंग में आप आ सकते हैं। ये है आपका एडवांस सेटिंग का बटन, ऑलरेडी इनेबल्ड है। एडवांस सेटिंग में क्या है, इधर देखें आप तो ये zoom कर सकते हैं या से zoom आउट कर सकते हैं। यहाँ से आप सेव कर सकते हैं, यहाँ से आप कॉपी, यहाँ से कट एंड यहाँ से पेस्ट कर सकते हैं, यहाँ से undo कर सकते हैं, यहाँ से फाइंड एंड रिप्लेस कर सकते हैं। और भी यहाँ से सारी डिटेल है, यहाँ से स्पेलिंग, यहाँ से डिलीट, ये सब कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो यहाँ पर टाइप करने के बाद भी रीड करवा सकते हैं। वो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। बैक टू लाइब्रेरी में आते हैं और ऐड न्यू पर क्लिक करते हैं और यहाँ से ब्लैंक ले लेते हैं। अब यहाँ हम टाइप कर लेते हैं hello I am Imran from Learning Juction और अब रीड करवाते हैं।
Hello, I am Imran.
From Learning Juction.
देखिए ये रीड कर रहा है। अगर हम लेडीज में चूज करते हैं जीरा को तो फिर देखिए,
Hello, I am Imran from Learning Juction.
तो इस तरह आप इस एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। ये एप्लीकेशन बहुत ही पावरफुल है, बहुत ही बेटर है मेरे लिए। अब आपके लिए भी अगर आप रीड करवाना चाहते हैं, मतलब रीड करके एप्लीकेशन के थ्रू आप सुनना चाहते हैं, अगर आपके पास टाइम नहीं है तो ये एप्लीकेशन आपके लिए बहुत ही यूजफुल होगा। तो आप इसे यूज करें free में, मैं यही सजेस्ट करूंगा कि free में यूज करें। और उसके बाद अगर आपको लगता है कि मुझे आ, मतलब लाइसेंस खरीद लेना चाहिए तो आप खरीद सकते हैं। वैसे Free में भी बहुत ही यूजफुल है, Free में भी आप इसे यूज कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपको चाहिए तो आप लाइसेंस ले सकते हैं। लेकिन मैं आपको ये वेब पेज के बारे में बता दूं, मैंने अभी डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताया। वेब पेज में भी आप कोई भी वेबसाइट यहाँ पर डाल के उसका रीड करवा सकते हैं। ये बहुत ही बेटर है। यहाँ से आप कोई भी news का वेबसाइट या कोई भी aarticle यहाँ से इसका लिंक देकर गो पर क्लिक करके उसे आप सुन सकते हैं। तो ये ऑनलाइन काम करता है। डॉक्यूमेंट्स में ऑफलाइन आप टाइप करके या कोई भी फाइल को ऐड करके यहाँ से रीड करवा सकते हैं। तो बहुत ही अच्छी वेबसाइट, मतलब बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है मेरे लिए। अब अलग-अलग पर्सन का अलग-अलग थिंकिंग होता है, हो सकता है आपके लिए ये बेटर ना हो, लेकिन मेरे लिए बेटर है। हो सकता है कि किसी और के लिए बहुत ही अच्छा हो, किसी और के लिए बहुत ही बुरा हो, लेकिन मैं अपना पर्सनली अगर शेयर करूं आपसे तो ये मेरे लिए बहुत ही अच्छा है, क्योंकि मेरे ये बहुत काम का एप्लीकेशन है। तो अगर आपको इसे यूज करना है तो आप पहले Free वाला यूज कीजिए, अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ आप बाई कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और अगर आप news पेपर या फिर से अगर आप बुक या ऑनलाइन aarticle पढ़ते हैं, इस पढ़ने का शौक रखते हैं और अगर टाइम नहीं मिलता है तो इस software के थ्रू आप इजीली सुन सकते हैं। पढ़ना नहीं होगा, पढ़ेगा आपके लिए यह software, आप इसे सुन सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे और अगर हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ आप हमारा थोड़ा हेल्प करें और दूसरों के साथ इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें। Please thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में।